Hello everyone, learn today में आपका स्वागत है। इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने टाइप्स ऑफ Games और जो कैप्टन होते हैं, मतलब टीम के जो हेड होते हैं उनको कैप्टन कहा जाता है, ये सब के बारे में हम लोगों ने देखा था। आज हम लोग देखते हैं गेम एंड जेंडर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Very few games are available where girls and boys can play together. ऐसे कुछ ही खेल हैं जिसमें लड़की और लड़का दोनों साथ में खेल सकते हैं या दोनों खेल सकते हैं। लड़के भी उस गेम को खेलते हैं और लड़कियां भी उस गेम को खेलती है। In tennis world competition mix double is played. Tennis जो वर्ल्ड में यानी कि विश्व में जब उसका कंपटीशन होता है, खेला जाता है, तो उसमें मिक्स डबल मतलब लड़का लड़की दोनों साथ में खेलते हैं। Girls are encouraged to develop their skill in all types of sports and few have proved it. कुछ लड़कियों ने यह प्रूव भी किया है कि वह Games बहुत अच्छा खेलती हैं, जैसे कि साइना नेहवाल जो कि बहुत ही अच्छी बैडमिंटन प्लेयर है, अंजलि भागवत जो बहुत अच्छा शूटर है, और सानिया मिर्जा यानी कि जिन्होंने टेनिस, जो टेनिस बहुत अच्छा खेलती है। सानिया मिर्जा टेनिस, साइना नेहवाल बैडमिंटन और Anjali Bhagwat shooting have made a great name in the field of sports in our country. इन्होंने हमारे भारत का नाम रोशन किया है क्योंकि यह खेल में बहुत ही अच्छी है। अब आगे हम लोग देखेंगे नेशनल टीम के बारे में। हम लोग जानते हैं कि cricket is a popular sport in India. Bharat में अगर कोई पॉपुलर गेम है जिसे सब लोग बहुत पसंद करते हैं तो वह है क्रिकेट। और सेकंड अगर आपको पता है तो उसे मुझे कमेंट करके भेजें। A national team is selected to play for the country. पूरे भारत में एक टीम तैयार किया जाता है। भारत के बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ से लोग अपना खेल के द्वारा आते हैं, अच्छे खेल खेल कर वह आते हैं और उन्हें सेलेक्ट किया जाता है और एक टीम बनाया जाता है और वह टीम हमारे देश के लिए खेलती है। When our national team plays with other country and wins, जब हमारा नेशनल टीम दूसरे कंट्री के साथ, दूसरे देश के साथ खेलता है और जीत जाता है, the whole country celebrates the victory. पूरा दुनिया पूरा दुनिया नहीं कह सकते, हमारा जो देश है, हमारा देश का हर लोग बहुत खुश होते हैं। सचिन तेंदुलकर, नाम तो सुना ही होगा। Popularly known as master blaster, इन्हें मास्टर ब्लास्टर के नाम से भी जाना जाता है। Has broken the record of many cricketers like Garry Sobers, Brian Lara and Sunil Gavaskar and established a milestone in batting. वह इतने अच्छे बैटिंग करते हैं कि उन्हों, उन्हें मास्टर ब्लास्टर के नाम से भी जाना जाता है। और उन्होंने बहुत ऐसे क्रिकेटर्स हैं जिनके रिकॉर्ड को तोड़ा है, जैसे कि Garry Sobers, Brian Lara, Sunil Gavaskar. ये बहुत अच्छे क्रिकेटर्स थे, इनके रिकॉर्ड को सचिन तेंदुलकर ने तोड़ा है। He is the first cricketer to score highest run in one day cricket with maximum centuries. यह पहले ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने वनडे क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन मारे थे और सबसे ज़्यादा सेंचुरीज भी, सबसे ज़्यादा शतक भी लगाई थी। His wax statue, इनका मोम का जो पुतला है, is displayed in a museum in London. London में एक म्यूजियम है जहाँ पे फेमस लोगों का वैक्स स्टैचू यानी कि मोम का पुतला बना हुआ है, जैसे कि सचिन तेंदुलकर हो गए, अमिताभ बच्चन हो गए, प्रियंका चोपड़ा हो गई, ऐसे बहुत सारे फेमस लोग हैं जिनका वहाँ पे स्टैचू बनाया गया है। Hockey is also popular sport in our country. Hockey भी हमारे देश में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। Late Major Dhyan Chand was a legendary figure in hockey known as the wizard for his super ball control. Major Dhyan Chand जब नहीं रहे, वह एक बहुत ही अच्छे हॉकी के खिलाड़ी थे जिन्हें the wizard के नाम से भी जाना जाता था। इन्हें अपने बॉल पे कंट्रोल करने बहुत ही अच्छे तरीके से आता था, इसलिए ये बहुत फेमस भी है। अब हम लोग देखेंगे local games versus traditional games. A local long established game based on local need passed on generation to generation is known as traditional game. बहुत अरसों से चला आ रहा गेम जो कि जनरेशन टू जनरेशन, मतलब हमारे माता पिता ने खेला होगा, फिर बच्चे खेल रहे हैं, बच्चे के बच्चे होंगे तो वो भी खेलेंगे, तो ये जो जनरेशन से चला आ रहा है जो खेल, उसे हम ट्रेडिशनल गेम के नाम से जानते हैं। Many of them have either lost और have undergone changes with time. कुछ गेम ऐसे भी हैं जो अब खो चुके हैं, मतलब उसे लोग खेलते नहीं हैं, और कुछ गेम ऐसे हैं जिनमें कुछ बदलाव करके उसे अभी भी खेला जाता है। Chess. Chess is an ancient game. आपने महाभारत में भी चेस खेलते हुए देखा होगा। तो चेस जो है वह एक प्रकार का एंशिएंट गेम है, पुरा पौराणिक खेल कह सकते हैं। It was established in older days to divide land among clans. जमीन को बांट के लोग क्या करते थे, यह गेम खेलते थे। It is also known as shatranj और इसे शतरंज के नाम से जाना जाता था। सेल्फ डिफेंस यानी खुद को बचाने एंड हंटिंग शिकार करना was practised in ancient times, ये पहले किया जाता था। The bow and arrow, तीर धनुष was one of the weapons of ancient time made from bamboo. ये पहले का एक हथियार था जो कि बांस के द्वारा बनाया जाता था। The skill of shooting with a bow and arrows is referred as archery. तीर और धनुष के जरिए हम लोग जो निशाना साधते हैं उस गुण को, उस स्किल को आर्चरी के नाम से जाना जाता है। इन 1972, 1972 में archery was included in Olympic Games. अब इसे ओलंपिक में भी खेला जाता है। Limba Ram, Sanjeev Kumar Singh and Shyamlal are famous archers of India. यह भारत के फेमस आर्चर्स हैं। क्या आप बता सकते हैं कि हमारे झारखंड की फेमस आर्चर कौन है जिन्होंने अभी हाल ही फिलहाल में तीन तीन स्वर्ण पदक जीते हैं और जिनके हस्बैंड का नाम अतनु दास है? अगर आपको पता है तो इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर भेजें। Ancient people established kabaddi to acquire skill and strength among them. पहले के लोग कबड्डी इसलिए खेलते थे ताकि उनके अंदर स्ट्रेंथ बढ़े, उनका ताकत बढ़े। It is played between two teams of seven players each. यह दो टीमों के बीच खेला जाता है और दोनों टीम में सात-सात प्लेयर्स होते हैं। इन 1990, 1990 में it was introduced in Asian Games and India got gold medal. इसे एशियन Games में डाला गया 1990 में और उस समय भारत ने गोल्ड मेडल भी जीता था। Kho Kho is established to acquire ability, physical fitness and stamina. Kho kho इसीलिए शुरू किया गया क्योंकि उससे एबिलिटी, हमारी क्षमता, हमारा फिजिकल फिटनेस, यानी कि हम फिजिकली कितने फिट हैं, कितने मजबूत हैं और हम हमें किसी भी चीज़ को झेलने का कितना स्टैमिना है, तो ये सब चीज़ को बढ़ाने के लिए खो खो खेला जाता है। Kho means get up and go. अगर आपने कभी खो खो खेला होगा तो आप देखे होंगे जैसे ये लड़की जा रही है तो ये किसी के ऊपर भी मार के कह सकती है खो। इसका मतलब होता है गेट अप, उठो और दौड़ो। फ्रॉम संस्कृत वर्ड स्यू, और यह संस्कृत वर्ड से लिया गया स्यू से kho. In 1960 competition was held at national level, और यह पहले के लोग खेलते थे, बाद में 1960 में इसे नेशनल लेवल पे भी खेला जाने लगा।
रेसलिंग, जिसे कुश्ती के नाम से पहले जाना जाता था, is the oldest sport in India. ये बहुत पुराना खेल है। It was established for acquiring physical strength and braveness. Physically strength यानी मजबूत बनाने के लिए, ब्रेव बनाने के लिए ये खेला जाता है। It still popular in Haryana. ये हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर देखने को मिलता है। Boat racing in Kerala on the eve of Onam has become most famous in the world. Kerala में जब फसल की कटाई होती है तो वहाँ पे ओनम नाम का त्यौहार मनाया जाता है और इस त्यौहार में बोट रेसिंग यानी कि बोट से रेस किया जाता है। लेकिन इसमें यूनिक चीज़ ये है कि it is the largest team member among the team sports. यह टीम स्पोर्ट्स तो है, मतलब टीम में खेला जाता है, लेकिन इसमें जितने मेंबर्स होते, जितने प्लेयर्स होते हैं, उतने और किसी में भी नहीं होते। About 150 men are in one team. एक टीम में लगभग 150 आदमी रहते हैं। One can learn self defence and fighting skill from martial arts. Martial arts के जरिए लोग खुद को बचाने के लिए और लड़ने का गुण भी सीख सकते हैं कि कैसे लड़ सकते हैं, कैसे अपने आप को बचा सकते हैं। It is perform by face and body, या चेहरा और शरीर से किया जाता है। It includes punching, इसमें पंच किया जाता है, मुक्का मारा जाता है, किक किया जाता है और रेसलिंग, कुश्ती किया जाता है। It is an art concerned with waging of war. यह आर्ट लड़ाई के लिए आया था, मतलब जब पहले लड़ाई होता था तब लोगों को मार्शल आर्ट सिखाया गया था बचने के लिए, और तब से यह चला आ रहा है। Changing pattern of local games. Local games में कैसे बदलाव आए? Nowadays children prefer individual game instead of team game. आजकल बच्चे जो हैं वह टीम गेम से ज़्यादा इंडिविजुअल गेम खेलना पसंद करते हैं। जैसे कंप्यूटर गेम है जो वह एक प्रकार का इंडिविजुअल गेम है, खुद से लोग बैठ के खेलते हैं, जिसमें मेंटल स्किल और अलर्टनेस, मतलब कि दिमागी हालत सही होनी चाहिए और हमेशा अलर्ट रहना चाहिए, हमेशा ध्यान देते रहना चाहिए गेम खेलते समय, क्योंकि ज़रा सा भी ध्यान हटता है तो आप गेम से आउट हो सकते हैं। It reduces physical activity to a large extent. और इसे एक जगह बैठ के खेला जाता है जिससे फिजिकल एक्टिविटी, हम दौड़ते नहीं हैं, चलते नहीं हैं, तो हमारा फिजिकल एक्टिविटी कुछ भी नहीं हो पाता। Children like watching television programme at home with their parents. बच्चे जो है अपने माता-पिता के साथ घर में टीवी देखना पसंद करते हैं। Now it is very difficult to live without TV. आज के युग में बिना टीवी का रह पाना बहुत ही मुश्किल है। These days much awareness is required for proper viewing of TV programmes. आज के समय में ज़रूरी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टीवी में कुछ ऐसे भी चीज़ दिखाए जाते हैं जो बच्चों को नहीं देखना चाहिए। तो इसलिए टीवी में बच्चे क्या देख रहे हैं वो सबको भी देखना चाहिए। ये हम जो गार्जियंस होते हैं, जो पेरेंट्स होते हैं, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इस पर ध्यान दें कि उनके बच्चे टीवी पर क्या देख रहे हैं, क्या वह उनके लिए लाभदायक है या नहीं है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.